इन दिनों बाजार में मिलने वाली कुछ चीजों पर नीले और हरे रंग का निशान दिखता है। ये fairtrade की मुहर है। ये बताती है कि प्रोडक्ट तैयार करने वाले कामगारों को वाजिब मजदूरी दी गई है। हाँ, इसकी वजह से सामान कुछ महँगा जरूर हो जाता है। दुनिया भर के व्यापार में अभी fairtrade का हिस्सा दो फीसदी से भी कम है, लेकिन जर्मनी जैसे कई देशों में ये लोकप्रिय हो रहा है।
Und wie lange wie lang machst du den? So, oder wie, wie viel Kilo sind das jetzt hier drin?
बहुत कम लोग जानते हैं कि कॉफी के बीज किन हालातों से गुजरते पीसते हुए उन तक पहुँचते हैं। लेकिन अब ग्राहकों में कॉफी उद्योग से जुड़े लोगों के अधिकारों के प्रति जागरूकता बढ़ी है। लोग जानना चाहते हैं कि उनके सामने आई कॉफी में कहीं किसी के आँसू तो नहीं। किसानों और मजदूरों को पूरी कीमत मिली हो, यानी fairtrade.
Aber der ist gar nicht so, so bläulich, wie der Sidamo manchmal ist. Ne? Mhm. Von der Richtung her. Der ist relativ grün.
बर्लिन की इस दुकान में आम कॉफी से दुगनी कीमत पर कॉफी के बीज मिलते हैं, लेकिन लोग इन्हें खरीदते हैं क्योंकि उन्हें अच्छी कॉफी और fairtrade की कीमत पता है। अधिकतर किफायती दुकानें ऐसा सामान खरीदती हैं जो सही तरीके से आया हो।
Ich kann nur sagen, wir tragen dazu bei, dass äh, durch die hohe Anzahl von Kunden, die wir tagtäglich in unseren Filialen haben, dieses äh, Fairtrade-Logo, diese Fairtrade-Zertifizierung immer noch weiter äh, an Bekanntheitsgrad gewinnt.
हम सिर्फ इतना ही कह सकते हैं कि जितने ग्राहक हमारे यहाँ दिन में आते हैं वो ये fairtrade का लोगो, ये सर्टिफिकेट देखते हैं, फिर उसे पहचानने लगते हैं।
पर्स, घर का सामान, फर्नीचर, कपड़े, सभी सामानों में वो कैसे बनाया गया है इस पर ध्यान दिया जाता है। पिछले साल जर्मनी ने fairtrade के सामानों के लिए करीब 40 करोड़ यूरो दिए, जो पहले से 20 फीसदी ज्यादा है।
Stellen Sie es noch da hinten in die Ecke. Dankeschön. Mach 4,20 bitte. Und diese hier. Gut. Inzwischen ist es so eine gute Mischung von den Schulkindern, die hier in der Nähe sind, die mal nach dem Schule reinkommen, bis hin zu sehr seriösen, älteren Leuten, die auch mal tiefer in die Tasche greifen.
अब एक अच्छा मिक्स है। इसमें स्कूली बच्चे भी शामिल हैं तो गंभीर वयस्क लोग भी जो यहाँ आते हैं, जो ज्यादा कीमत देते हैं।
Oder also es ist inzwischen jedes Klientel da.
सामान कहाँ से आ रहा है, उसे बनाने में मानवाधिकार, मजदूरों के कानूनों का ध्यान रखा गया है या नहीं, इस पर जर्मनी में बहुत ध्यान दिया जाता है। धीरे धीरे लोग ध्यान देकर इस तरह के सामान खरीद रहे हैं।